बिहार का एक छोटा सा जिला गोपालगंज, जिसका अपना इतिहास है। कोई इसे लालू प्रसाद यादव के नाम से जानता है तो कोई इसे अभी फिलहाल दौर में पंकज त्रिपाठी उर्फ कालीन भैया के नाम से जानता है, तो कोई इसे अब्दुल गफूर के नाम से जानता है। बहुत ही अच्छा इतिहास है गोपालगंज का, यहाँ से बड़े बड़े लोग निकले हैं। उन्हीं में से आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ बिहार में गोपालगंज से सटे एक छोटे से गांव बेलथर की कहानी, जहां पे एक ऐसे शख्स के बारे में आज मैं बताने जा रहा हूं जिसने helicopter ही बना डाला। और काफी ताज्जुब करने वाली बात है कि वो उसको उड़ाने का दावा भी करते हैं। और ये helicopter ना ही कोई जैसे बनता है फैक्ट्री में वैसे बनाया गया है, इसको टीन से या फिर ऐसे चीजों से बनाया गया है जो कि आपको सुनने के बाद से काफी अचंभव होगा। तो उसी helicopter बनाने वाले अमरजीत की कहानी मैं आपके लेके आया हूं शोएब अख्तर अपने जुबानी। तो इस वीडियो में मैं आपको अमरजीत भाई की पूरी स्टोरी बताने वाला हूं कि कैसे उन्होंने इस सफर की शुरुआत की और कैसे उसको उड़ाएंगे और क्या कहते हैं वो इसके बारे में। तो इस वीडियो में मैं आपको वही बताने वाला हूं। तो अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।
अमरजीत के घर की स्थिति कुछ ज़्यादा सही नहीं थी, क्योंकि वह एक पिछड़े परिवार से बिलोंग करते हैं। अपने परिवार की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए उन्हें विदेश कमाने जाना पड़ा। उनके कहने के मुताबिक वह विदेश में कोई मैकेनिकल रिलेटेड जॉब किया करते थे। कुछ साल जॉब करने के बाद जब वह घर वापस आए तो उनके पास कुछ पैसे थे, तो उन्होंने सोचा कुछ ऐसा किया जाए जिससे खुद का भी नाम हो और देश का भी। तो उनके दिमाग में helicopter बनाने का आइडिया आया, जिसको अमरजीत ने अपने बचपन के दोस्त धर्मेंद्र को बताया और वह इस पर राजी हो गए। अमरजीत, उनके छोटे भाई सरबजीत और धर्मेंद्र तीनों मिलकर इस काम में लग गए और तीनों ने मिलकर एक helicopter का ढांचा तैयार कर दिया। जिसके बाद बात आई इसको उड़ाने की, जिसके बारे में अमरजीत भाई ने कहा यह जल्द ही उड़ेगा। और जो सबसे बड़ा चौंका देने वाला बात उन्होंने ये बताया कि ये ना ही डीजल से उड़ेगा, ना ही पेट्रोल से उड़ेगा और ना ही इलेक्ट्रिक से उड़ेगा। तो जब मैंने उनसे सवाल किया कि आखिर ये उड़ेगा किससे, तो उन्होंने इसके बारे में बताने से इनकार कर दिया और कहा कि यह एक गुप्त है, जब उड़ेगा तभी लोगों को पता चलेगा। तो काफ़ी चौंका देने वाली बात है कि आखिर ये उड़ेगा किससे। अभी helicopter की चर्चा पूरे बिहार में नहीं पूरे भारत में है। दूर दूर से लोग इसका कवरेज करने के लिए आते हैं, बड़े बड़े यूट्यूबर्स इसकी वीडियो बनाने के लिए आते हैं और कई ऐसे यूट्यूबर हो गए जो इसके वजह से ही फेमस हो गए हैं। इससे रिलेटेड और भी वीडियो हम आपके लिए लेके आएंगे और हो सकेगा तो बहुत ही जल्द अमरजीत भाई का इंटरव्यू भी हम आपके लिए लेके आएंगे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए बाय बाय।